Yo what's up guys, कैसे आप सभी लोग? Welcome back to another game play video. तो गाइस आज हम लोग खेलने जा रहे हैं एयरपोर्ट रेनोवेटर। तो जैसे कि आप सभी लोग को नाम से ही मालूम पड़ गया कि इस गेम में हमें एक एयरपोर्ट को रेनोवेट करना है। मतलब इस गेम में हमें एक पुराने खराब एयरपोर्ट की साफ सफाई करनी है, उसे पूरा ठीक करना है, जो जो चीजें वहां पे खराब है वो सारी की सारी सही करनी है और उस एयरपोर्ट को वर्किंग कंडीशन में लाना है। All right guys, welcome to airport renovator. और काफी ज्यादा बढ़िया सा म्यूजिक बजा दिया बैकग्राउंड में। चलो बातें कम करते हैं, let's play the game. All right guys, तो हमें इस बड़े से वर्ल्ड मैप में एक ये जगह मिली है जहां पे फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स का एक पुराना एयरपोर्ट अवेलेबल है जिसे हमने परचेस कर लिया है। अब मैंने इसे फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स का खरीदा है, तो इसे नया करके एकदम ठीक करके कम से कम टू लाख डॉलर्स का तो बेचना होगा। एक ही बार में डेढ़ सौ डेढ़ सौ लाख डॉलर का मतलब मस्त प्रॉफिट होने वाला है। फिलहाल अभी हम लोग एक प्राइवेट जेट, एक मिनी प्लेन के थ्रू उस एयरपोर्ट पे जा रहे हैं जिसे हमने खरीदा है। बाकी यार ये देखने में तो काफ़ी ज़्यादा छोटा सा लग रहा है, बट हाँ यार ये सिंपल सी एक नॉर्मल सी एयर स्ट्रिप है, तभी फिफ्टी थाउजेंड डॉलर्स की है, वरना तो बहुत ज़्यादा महंगी होती। खैर जो भी हो, स्टार्टिंग में मुझे इसे ठीक करके बेचना, जब इससे पैसा कमाएंगे तो और बड़ा एयरपोर्ट खरीदेंगे। बा, बाकी मैंने सोचा नहीं था ये इतना ज़्यादा गंदा होगा। मतलब आप लोग तो सोच रहे होगे यार ये साफ तो है गंदा का है, तो मैं सही बताऊं तो यहाँ पर ना बहुत ज़्यादा ये डस्ट है और इन सब एयरलाइन पे डस्ट नहीं होती, ये ग्रास वगैरह नहीं होती।
So, this is how it begins.
otherwise जब प्लेन लैंड करता है ना तो ये सारी चीज़ें दिक्कतें करती है। ये देखो यहाँ पर एक ऐसे मिट्टी उठी हुई है, भाई प्लेन पलट के ना वहाँ सीधा घास वास में चले जाएगा और ये स्ट्रिप किसी भी काम की नहीं रह जाएगी। तो अपना फर्स्ट टास्क है find the door to the hangar. Okay okay, hangar मुझे वो सामने नजर आ गया है। Use the axe to destroy the padlock. Okay, तो यहाँ पे एक ये पैडलॉक लगा हुआ है और मुझे एक्स के थ्रू इसे डिस्ट्रॉय करना है। क्या मैं ऐसे एक्स निकाल सकता हूँ? ये मैंने अपनी एक्स निकाल लिया है और अभी मैं इस पे मार के इस ताले को तोड़ के नीचे गिरा सकता हूँ। ये वाला डोर अब बस खुल जाए, ओ वाह बाहर को खुल रहा है, ये भी ठीक है। फिलहाल यहाँ पे बहुत ज़्यादा अंधेरा है इस हैंगर के अंदर। हैंगर गाइस बेसिकली वो जगह होती है जहाँ पे प्लेन को पार्क किया जाता है, मतलब प्लेन को बाहर खड़ा करेंगे तो भीग के वो ख़राब हो सकता है, इसलिए इसे अंदर इस सेफ जगह पे पार्क किया जाता है। मैंने यहाँ पर इलेक्ट्रिसिटी ऑन कर दी है, सारी ट्यूबलाइट्स जल चुकी है और अभी मुझे सब कुछ यहाँ पे सही से नजर आ रहा है।
Look at the state of this place.
ये ये, ये जगह काफ़ी ज़्यादा बड़ी है, इसमें छोटा प्राइवेट जेट आ सकता है, बट काफ़ी ज़्यादा गंदी भी है। मैं यहाँ पर ये सब हटा सकता हूँ क्या? ओह वाओ, मैं इस पूरी की पूरी जगह को साफ कर सकता हूँ। रुक जाओ, ये सब हटा देते हैं। हाँ हाँ, इसको थोड़ा सा खाली कर देते हैं, बाई चांस किसी का प्लेन आएगा तो अपना यहाँ पर पार्क वगैरह कर पाए। बाकी अपना नेक्स्ट टास्क है turn the radio receiver on. Radio receiver मुझे ऑन करना है, शायद किसी से मुझे बात करनी होगी। Let's go, radio receiver को मैं करता हूँ ऑन, जहाँ तक मुझे लगता है यही है रेडियो। और ये क्या है? ये रेडियो है। ओके, रिसीवर ऑन कर दिया है। ओ कोई आया, अमेलिया।
Again.
क्यों?
How was the landing? Hope not like the other time.
अच्छा वाह, हम पैराशूट से उतरे तो इस लड़की को लग रहा था कि हम उतर नहीं पाएंगे।
Yeah, thanks for the reminder.
बाकी ये शायद से हमारे को हेल्प करने वाली है पूरा काम बताने में।
Quickly, get rid of those trees along the runway.
cut the trees, हाँ हाँ मैं वही कह रहा था, ठीक है, okay
They hinder dropping the supply crates, and they certainly won't make my approach to landing easier.
Okay okay okay. तो गाइस ये जो लड़की है Amelia, ये हमारी partner है जो हमें बताते जाएगी कि हमें क्या क्या करना है इस पूरी की पूरी एयर स्ट्रिप को साफ करने के लिए।
Well, those trees are not going to chop down themselves.
तो इसने कहा है सबसे पहले तुम ये जो ट्रीज है ना एयरलाइन के आसपास, इनको साफ कर दो। वैसे देखो एयरलाइन तो ये है, बट प्रॉब्लम क्या है, एयरप्लेन के जो विंग होते हैं ना वो इसमें अटक सकते हैं, तो इसीलिए इनको हटाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो फटाफट से मैं इस ट्री को कट करता हूँ। बाकी काफ़ी ज़्यादा रियल वाली फील आ रही है इस ट्री को कट करते समय, पर कुछ ज़्यादा मजबूत नहीं है। वाह गिर गया। और वैसे मैं एक चीज़ नोटिस कर रहा हूँ, अगर मैं होल्ड करके मारूँ तो क्या होगा? ये मैंने मारा, ओ भाई सिर्फ और सिर्फ एक ही अटैक में पूरा का पूरा ट्री कट गया है, मतलब कट कर गिर चुका है।
Chop chop.
एक और अटैक कर देता हूँ, let's go. तीन पेड़ मैंने काट दिए हैं, पांच पेड़ यहाँ पर हैं, तो पांचों को फटाफट से काटते हैं ताकि अपनी एयर स्ट्रिप पे कोई भी बड़ा प्लेन इजीली आके लैंड कर जाए।
Chop chop.
Let's go, अपना first task complete हो गया है।
You made it! Bravo!
Yes okay, first supply drop आ रही है सामने से।
Now it's time for the first supply drop. Just hide somewhere so the crate doesn't hit you in the head.
Okay okay okay, मैं पीछे हो जाऊंगा। तो इसने मेरे को बोला है कि वो जो प्लेन है उसमें से वो ड्रॉप गिरेगी और हमें थोड़ा सा पीछे हो जाना है कि कहीं वो ड्रॉप अपने सर पे आके ना गिर जाए। भाई let's go. तो शायद से इसी तरीके से मेरे को सामान वगैरह भिजवाते जाएगी जो जो मेरे काम आने वाला है। फिलहाल अपना एयर ड्रॉप जो है वो तो नीचे आ ही रही और आ भी गई।
Is that a goat on the roof?
मेरे को लग रहा था थोड़ा टाइम लेगी नीचे आने में। पैराशूट फाइनली खुल चुका है, देखते हैं इसके अंदर क्या है।
Now you can blow off some steam on these crates with your axe.
Okay okay okay, मेरे को समझ गया, मेरे को इससे पहले तोड़ना होगा।
You'll like what you find inside.
ओ वेट, अंदर शायद से एक ब्लोअर है, पता नहीं ब्लोअर जैसा दिख रहा है, आ, हो सकता है कुछ और हो।
Chop chop.
बाकी मुझे यहाँ पर इस पूरे के पूरे डब्बे को तोड़ना प-, मेरे को पीछे से गो-, अबे हेलो, ये गोट ऊपर क्या कर रही है? अरे नीचे उतर, ये ऊपर कहाँ से गई भाई मुझे नहीं पता। खैर छोड़ो, मैं यहाँ पर उनको ब्लोअर मिला है, पता नहीं वो गोट ऊपर क्या कर रही है। और ये अपना टास्क है, help the goat to get down from the roof. मैं कैसे कर सकता हूँ भाई ये मेरे को नहीं पता। खैर छोड़ो, अपना काम यहाँ हो चुका है, हमें जो चीज़ चाहिए थी वो मेरे को मिल गई है। फटाफट से मैं इसे उठा लेता हूँ और देखते हैं आखिरकार मैं इससे क्या कर सकता हूँ।
Oh, great! A blower.
Yes,
That grit on the runway looks dangerous.
ओ हाँ ठीक है ठीक है, मैं समझ गया समझ गया।
It's the last thing I want to land on. Blow it away, please.
तो ये जो रनवे है ना, मैंने बोला था ना इस पर बहुत ज़्यादा मिट्टी है और इस तरीके से इस पर प्लेन लैंड नहीं हो सकता। तो इस इन्होंने अपने को ब्लोअर इसीलिए दिया ताकि हम लोग इस पूरे के पूरे रनवे में जो जितनी भी मिट्टी है, जो डर्ट है ना सारी की सारी, ये साफ कर पाएँ। फिलहाल मैं इसको यहाँ, ओ भाई ये तो बहुत ज़्यादा तेज़ काम कर रहा है। देखो सारी की सारी डर्ट कितने बढ़िया तरीके से हट रही है। यहाँ पर मान लो डर्ट है, ये मारा ब्लोअर और सारी की सारी डर्ट मैंने यहाँ से हटा दिया है। वैसे रनवे काफ़ी ज़्यादा बड़ा है तो भाई पूरी डर्ट साफ करने में काफ़ी ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला क्योंकि ये बहुत ज़्यादा फास्ट है। Let's go, फटाफट से भी फुल स्पीड में मैं इसे करते हुए चलता हूँ। और अभी सिर्फ और सिर्फ 22% क्लियर हुआ है। नहीं यार, मुझे पूरा हंड्रेड करना होगा जल्दी से जल्दी। और जहां जहां पे मैं जल्दबाजी में भागते हुए कर रहा हूँ ना, उल्टा वहां पे मुझे एक राउंड और मारना पड़ रहा है, क्योंकि इस तरीके से सारी धूल नहीं उड़ पा रही है। तो मुझे कम स्पीड में ही करते करते साइड में सारी धूल करनी होगी। और वैसे भी यार ये सारा जो काम है ना, इसमें बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है। गाइस एक बार ध्यान से देखो, इधर मिट्टी कितनी ज्यादा है। सही है कि ये हम साफ कर रहे हैं, अदरवाइज यहाँ पर कोई भी प्लेन लैंड होता तो पक्का उसका टायर इस मिट्टी में फंस जाता। ओके गाइस, तो फाइनली मैंने पूरे के पूरे 90% रनवे को क्लीन कर दिया है। बैक साइड देखो एक बारी कितनी ज़्यादा चमक रही है, कुछ ऐसी दिख रही थी ये पहले, बट हाँ फाइनली सब कुछ एकदम चमका दिया है। और इसी के साथ ये 94, अच्छा जहाँ जहाँ पे मैंने जल्दबाजी में करा है ना, वहाँ वहाँ अभी भी काफ़ी ज़्यादा डस्ट रह गई है, तो फटाफट से इसे भी हटा देते हैं, तभी ये हंड्रेड परसेंट होने वाला है। सिर्फ और सिर्फ एक परसेंट जगह रह गई है जहां पे मैंने अभी तक ये ब्लोअर नहीं मारा है। और let's go, यही वो जगह थी, शायद वो मिट्टी की वजह से मुझे दिखी नहीं। यहाँ पर भी थोड़ी बहुत डर्ट है, बट इतने से कोई प्रॉब्लम नहीं है। अपना नेक्स्ट टास्क है use the axe to open the air drop box, यानी एक और नया ड्रॉप अमेलिया ने हमारे लिए भिजवा दिया है। देखते हैं इस बारी मुझे उस ड्रॉप में से क्या मिलने वाला है। फिलहाल जब तक वो आ रही है तब तक मैं एक काम करता हूँ, इधर ये जितना भी गंद है ना, ये सारा का सारा ना साफ कर देते हैं। ये साफ होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि प्लेन यहीं से बाहर निकलना है, तो बाहर निकलेगा तो सीधी सी बात है इसमें भिड़ जाएगा ना, इसलिए सारा क्लीन करते हैं। बाकी एयर ड्रॉप आ चुकी है, let's go फटाफट से इसे मैं, मैं चेक कर रहा हूँ।
Let's check what new toy is hiding in the next delivery box.
Okay okay okay, ये तो फुल जोश में ही आ गई। Let's go. मैं इसे तेज नहीं मार सकता क्या, एक ही बार में पूरा टूट जाए? ओ वाह, अभी थोड़ा ज़्यादा टूटा। एक और ये पड़ा, और देखते हैं इस बारी मुझे क्या मिला है। मुझे ये क्या ग्रास कटर है क्या? देखने में तो वैसा सही लग रहा है। रुक जाओ मैं ट्राई करता हूँ, ये कुछ तो अच्छी चीज़ मिली है।
The grass has overgrown the entire airport, but mowing with your new grass trimmer will be a lot of fun.
हाँ मुझे पता चल गया था। Okay तो ये ग्रास ट्रिमर है।
More grass, more fun.
Okay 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 ठीक है। तो अ, अभी मुझे ये सारी की सारी ग्रास कट करनी होगी।
Grass cutting time.
बाकी जैसा कि मैं कह रहा था इधर ना बहुत ज़्यादा गंद है, पहले एक बारी इसे हटा देता हूँ, फिर उसके बाद ना सारी की सारी ग्रास यहाँ पर मैं काट लूँगा। आ, ये वाला काम हो गया। यहाँ पर कुछ कुछ छोटी मोटी चीज़ें और पड़ी है, इसको भी हटाते हैं। यार ये कितना छोटा छोटा सामान है। तो अभी फिलहाल मैंने ये वाला एरिया तो ऑलमोस्ट पूरा का पूरा क्लीन कर दिया है। अब फटाफट से ना अपनी ग्रास काटने वाली मशीन निकालते हैं, और यहाँ पर जितनी भी ये फालतू की एक्स्ट्रा ग्रास है ना, इसे यहाँ से कट करते हुए चलते हैं, ठीक है। यहाँ पर बहुत ज़्यादा फालतू की हुई थी, और मैं यहाँ से कट करता हुआ इसलिए जा रहा हूँ क्योंकि अपना जो प्लेन है वो यहाँ से बाहर निकलेगा, तो यहाँ से बाहर निकलने के बाद उसे कोई प्रॉब्लम ना आए, इसलिए सारी की सारी ग्रास कट करते हैं। और यार ये कितनी ज़्यादा बढ़िया तरीके से नहीं कट हो रही, ये देखो क्या मस्त फील आ रही है। थोड़ी बहुत साइड की भी ग्रास कट होनी चाहिए ताकि जो प्लेन के विंग है वो भी इसमें बिल्कुल ना भिड़े। मैं फटाफट से इसे भी कट करता हूँ। शायद से पीछे वाली जो लाइन है ना यहाँ पर थोड़ी बहुत रह गई है, नहीं इससे ज़्यादा कट नहीं हो सकती यार, ये मैक्स है। यार मैं ना ये काम बहुत ज़्यादा स्लो कर रहा हूँ। एक काम करते हैं, इसको फुल स्पीड में कट करते हुए लेके चलते हैं। भाई ये ये काफ़ी ज़्यादा सही है, बहुत जल्दी जल्दी काम हो रहा है। बट एक बार पीछे मुड़ के चेक कर लेता हूँ, कट हो रहा है। ओ वाह, ये सारा कट हो रहा है, बट थोड़ा कहीं कहीं रह जा रहा है साइड साइड में। कोई दिक्कत वाली बात नहीं, जहां साइड साइड में रह रहा है वहां दो राउंड लगा लेंगे। वैसे यार अभी ना मैंने एक चीज़ नोटिस करी कि साइड वाली ग्रास से इतना मतलब नहीं है, मेन जहाँ पे प्लेन के टायर चलते हैं ना, मेन से एयर स्ट्रिप पे जहाँ टायर चलते हैं वो वाली ग्रास कट होनी चाहिए। मैं खाली पीली में वो इतनी देर से काटने में लगा हुआ था। कोई नहीं यार, उससे थोड़ी बहुत और साफ सफाई दिखेगी और अपना जो एयरपोर्ट है थोड़ा बहुत और महंगा बिक जाएगा। बाकी फिलहाल यहाँ पर बहुत सारी ग्रास है, इसे भी कट कर देते हैं। गाइस ये एयर स्ट्रिप वाली ग्रास तो मैंने हंड्रेड परसेंट क्लीन कर दी है, बट अभी यहाँ पर आ रहा है mow the grass in the front of the terminal. Terminal के फ्रंट की ग्रास कौन सी वाली? ओ वेट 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 वेट, ये एयर स्ट्रिप है जहाँ की ग्रास मैं काट रहा हूँ। ये काम हमने पूरा कंप्लीट कर दिया है। एयरलाइन अभी पूरी की पूरी चमक रही है और जैसे यहाँ पर प्लेन वगैरह लैंड करने लग जाएंगे तो दोबारा ये जो घास है ये वैसे उगने नहीं वाली, थोड़ी बहुत इधर बची है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, अपना बाद में हट जाएगी। तो हाँ, टर्मिनल के फ्रंट की ग्रास मुझे क्लीन करनी है और शायद से टर्मिनल ये है, तो यहाँ की ग्रास मुझे उड़ानी है ना। ओ ये देखो सेवन परसेंट है ना, अभी ये बढ़ना स्टार्ट हो जाएगी। Let's go, पूरा क्लीन करना है मुझे इसे यहाँ से लेकर इस वाली बाउंड्री के अंदर की जितनी ग्रास है ना सारी की सारी मुझे यहाँ से हटानी है। और सीट, अच्छा सीटी अपना करेक्टर ही बजा रहा है, वाह मैं कहूँ कौन आ गया पीछे से। खैर यार वो सब ठीक है, मुझे ये नहीं समझ आ रहा कि आखिरकार ये जो गोट है इसको मैं नीचे कैसे उतारूं, और दूसरी बात ये ऊपर कहाँ से गई, जहां से गई है वहीं से मैं भी आ जाऊंगा, फिर इसे नीचे उतार दूंगा, पर पता नहीं है कहाँ से गई। छेड़ो से वहीं पे पड़े रहने दो, भाड़ में जाए वो वाला टास्क। ओए ये क्या कर रहा है, एक मिनट रुक जाओ, इसको पहले हटाना पड़ेगा, बीच में इसका कोई काम नहीं है। तेरी निकल यहाँ से। हाँ अब करते हैं आगे का काम। ऑल राइट, फाइनली अपना ये जो नेक्स्ट टास्क है ये भी कंप्लीट हो चुका है। हमने पूरी की पूरी ग्रास जो है टर्मिनल के सामने की वो भी कट कर डाली है। शायद से भी अपने लिए एक न्यू सप्लाई ड्रॉप आने वाला है, क्योंकि मुझे प्लेन की आवाज़ आ रही है और वो जो ड्रॉप है वो यहीं कहीं पर गिरने वाला है।
Is that a bird?
फिलहाल जब तक वो गिरेगा तब तक मैं दोबारा से <laughs> दोबारा से आगे सफाई कर लेता हूँ।
Is that a plane? No, it's a loot crate.
ये कह रहा है एक लूट क्रेट है, वाह कुछ भी बेमतलब खुश हो रहा है, पता है उसमें अपना सामान आने वाला है।
Time to open this new box, quickly.
okay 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 मैं ओपन कर रहा हूँ, let's go.
I'm curious what's inside.
देखते हैं इस बार इन्होंने मेरे लिए क्या भेजा है। प्रेशर प्रेशर वॉशर, ओके अभी हम लोग समझ लो इसमें थोड़ी देर के लिए हमने वो जो गेम खेली थी ना पावर वॉश, वो खेलने वाले हैं, क्योंकि इन्होंने वही वाली मशीन हमारे लिए बेच दी है। शायद से भी हमें किसी जगह की धुलाई करनी है अच्छे से। फटाफट से इसको मैं उठाता हूँ और अभी चल के पाव, ओए मैं क्या पानी के प्रेशर से इसे नीचे उतार सकता हूँ?
Pressure washer? Wow, excellent.
yes ठीक है ठीक है ठीक है, मैं मैं समझ गया हूँ, पर power Wash करने से पहले मैं यहाँ पर ना जितना भी गंद है ये सारा का सारा हटा देता हूँ, क्योंकि अभी मुझे इस टर्मिनल को पूरा का पूरा साफ करना है।
This terrace is reminiscent of a previous era. You Wash it well.
ये साफ होना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो यहाँ पर जितना भी कूड़ा कबाड़ा है पहले ये सारा हटा देते हैं, फिर यहाँ पर पानी के प्रेशर से इसे पूरा धो के चमका देंगे। Let's go. बहुत गंदा है अंदर यार। मैंने ये वाला कमरा तो पूरा साफ कर दिया मजे मजे में, लेकिन मुझे ये नहीं मालूम था कि अंदर एक कमरा और है जिसमें इससे भी ज़्यादा गंद मचा हुआ है।
I can use this seedling.
फिलहाल यहाँ पर ये लाइट है, पुरानी घड़ी है, सब हटा दो भाई। अंदर ये थोड़ा वॉशरूम है छोटा सा, ये भी पूरा हटा दो। ये वाला बड़ा सा रूम है, इसमें बहुत सामान है बट हट जाएगा। ओके, तो पूरा का पूरा टर्मिनल मैंने यहाँ पे चमका दिया है, मीन्स गंद हटा दिया है। अब बारी है पावर वॉश के थ्रू इसे साफ करने की। Let's go. Power wash यही वाला है ना, इसे बाहर निकालते हैं। मैं तेरे मार के देखूँ ये एक बारी। ओह, इसकी पड़ी और वो कूदने लग गई और वो नीचे आ चुकी है। वाह, यही अपना टास्क था। ठीक है, फिलहाल अभी मुझे इसे यहाँ पे मार के देखना है और सेम टू सेम अपना पावर वॉश गेम वाला मजा आ रहा है। ये देखो, हर एक जगह एकदम पानी के प्रेशर से साफ होना स्टार्ट हो गई है। वैसे जहां तक मुझे पता है लकड़ी पे पानी नहीं मारना चाहिए, बट ठीक है, ये एक गेम है। ओके, तो फ्रंट साइड तो समझ लो मैंने पूरी की पूरी चमका दिया है और इससे साफ करने में ना काफ़ी ज़्यादा टाइम लग रहा है। वैसे ऐसा ज़रूरी नहीं है, अगर मैं पीछे से जाके इससे मारूंगा ना तो शायद से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, क्योंकि इस पावर वॉशर का प्रेशर बहुत ज़्यादा तेज़ है। फ्रंट साइड पूरी चमक गई है। एक बारी मैं ये वाली वॉल चमका के देखता हूँ। Let's go, यहाँ से मारते हैं। ओ हाँ, ज़्यादा टाइम नहीं लगने वाला, बस एक दो तीन चार पाँच, ये हो गई क्लीन। वाओ, हर एक वॉल में कुछ इसी तरीके से साफ कर सकता हूँ। मुझे बस उससे थोड़ा सा गैप बना के रखना है ताकि जो रेंज है वो ज़्यादा से ज़्यादा जाए। ऑल राइट, तो बाहर से तो मैंने इसे पूरा चमका दिया है। अब बारी है इसको अंदर से साफ करने की।
One more thing. I forgot about something.
आ, हाँ, इसे अंदर से साफ करना है यार।
It's getting dark. There's a storm coming. I'm dropping the last supply crate.
ठीक है ठीक है ठीक है, मैं कर रहा हूँ। Last supply crate किस चीज़ की मुझे पता नहीं, बट हाँ पहले मेरे को इसे अंदर से पूरा साफ करना होगा। ओके गाइस, तो अभी ना मुझे इस टर्मिनल को साफ करते करते काफ़ी ज़्यादा देर हो चुकी है और मैंने एक चीज़ नोटिस करी है कि मैं इसे जितना ज़्यादा साफ कर रहा हूँ ना, इसका जो प्राइस है, मीन्स इसे हमें वापस भी तो बेचना है ना, तो उसका जो प्राइस है वो और ज़्यादा बढ़ते जा रहा है। मतलब मैं इसे जितना साफ करूंगा ये उतना महंगा बिकेगा। अभी मैं इसे one fifty seven thousand dollars का बेच सकता हूँ। फिलहाल अभी थोड़ी बहुत बारिश यहाँ पे स्टार्ट होके है, मैं बाहर आ चुका हूँ क्योंकि अपने लिए एक और क्रेट आया था ना, वो मुझे ओपन करके देखना है कि इसके अंदर क्या आया है। फटाफट से इसके ऊपर एक्स मार के जल्दी से इसे ओपन करते हैं। और वेट, इसके अंदर यहाँ पर कुछ गिफ्ट बॉक्स आया है और जब से मैंने इस गोट को नीचे उतारा है तब से मेरे साथ साथ आ रही है। चलो ठीक है, ये टेम हो गई। वाह, let's go, इसे मैंने ओपन कर दिया। देखते हैं आखिरकार इसके अंदर हमें गिफ्ट में क्या मिला है। ओपन करके मुझे देखना होगा। ओ वेट, ये क्या है? Lights, lamps.
If you want me to land safely, you need to illuminate the runway.
Okay, Oh
Quick! I I don't want to fly at night during a storm.
ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है, मैं समझ गया हूँ। शायद से अभी यहाँ पर आने वाली है इस पूरे के पूरे एरिया को देखने के लिए कि आखिरकार मैंने इसे कितना साफ करा है। और ये कह रही है कि अगर तुम चाहते हो मैं यहाँ पर सेफली उतरूँ तो इस पूरे के पूरे रनवे पे लाइट लगा दो। ओके, ताकि उसे रनवे नजर आ जाए। बाकी मैं सोच रहा हूँ जब तक ये आए उससे पहले ना मैं यहाँ पर जितनी गंदगी है ये सारी की सारी साफ कर दूं। मैं आपको दिखाता हूँ आखिरकार मैं ये सब साफ क्यों करना चाह रहा हूँ। ये देखो, मैंने ये वाला बॉक्स हटाया और 96 डॉलर्स प्लस हो गए। अब जितनी चीज़ें यहाँ पर मैं साफ करते जाऊंगा इसका प्राइस उतना ही बढ़ता जाएगा। तो मैंने टू लाख डॉलर्स बोला है, तो पूरा साफ करके इसे महंगे से महंगा बेचेंगे। यहाँ पे जितनी फालतू की चीजें हैं मैं सारी की सारी यहाँ से हटाने वाला हूँ। यार इतना सारा गंद हटाने के बाद भी इसका जो प्राइस है वो सिर्फ और सिर्फ वन सिक्सटी वन डॉलर ही गया है। मैं और महंगा इसे कैसे बेच सकता हूँ? वेट, हाँ हम लोग एक काम कर सकते हैं कि यहाँ पर जो एक्स्ट्रा ग्रास है मैं इसे कट कर सकता हूँ। क्या पता इससे ये और महंगा बिके। ट्राई करते हैं, अभी काफ़ी ज़्यादा रात हो रही है, कुछ नज़र। ओए हाँ, ये देखो अभी बढ़ेंगे ना पैसे, अब मिलते ही जा रहे हैं हमें। Let's go guys. अभी ना मैं घास काटता हुआ जा रहा था, यहाँ पे मुझे एक फ्लावर मिला है। शायद से अगर मैं ऐसे दस ढूंढ के इसे सजा दूं तो और महंगा बिकेगा ये। ऑल राइट गाइस, अभी फ़िलहाल मैंने बहुत ज़्यादा घास काट ली है और इस टाइम पे अपने एयरपोर्ट का जो प्राइस है वो two lakh ten thousand dollars हो चुका है। फिलहाल अभी मुझे ना यहाँ पे लाइट प्लेस करनी चाहिए। वाइट लाइट, अपने पास लाइट के भी अलग अलग कलर्स के ऑप्शन है। वैसे मैं वाइट ही लगाने वाला हूँ क्योंकि मेरे हिसाब से वाइट सबसे ज़्यादा बेस्ट रहेगी। तो जहाँ जहाँ पे डॉट्स आ रहे हैं मुझे यहाँ पे लगाते जाना है। एक लगानी है यहाँ पे, फिर थोड़ा सा आगे। वैसे कोई ज़्यादा हार्ड काम नहीं है, मैं चलता जाता हूँ और इसे प्लेस करते जाता हूँ। फिलहाल बारिश भी बहुत तेज़ हो रही है और शायद से अभी यहाँ पर बाढ़ या आंधी तूफान आने वाला है और जो कल प्लेन आएगा वो क्रैश हो जाएगा। <laughs> ये कुछ ज़्यादा ही और स्टोरी मोड गेम वाली फील आ रही है। Let's go, फटाफट से यहाँ पे लाइट रह रही थी, जल्दी से इसे लगाते हैं। बिल्कुल भी टेढ़ी मेढ़ी नहीं होनी चाहिए, सीधी बस लगते जाए, अपना काम हो जाएगा। ये बादल इतनी तेज क्यों गरज रहे हैं भाई झटके से, पता नहीं क्या ही होने वाला है। फिलहाल हाँ मैंने सारी की सारी लाइटें लगा दी है। एक बारी मैं आसमान में देखना चाह, ओ तेरी भाई बहुत तेज बिच
Storm coming. I don't want to fly during a storm.
हेलो, ये सारी लाइट जल रही थी, क्या हुआ? Check the fuse box to resolve the power outage. आ, ये कैसे हो गया भाई? वेट, अभी क्या ये गेम का हॉरर गेम बनने वाला है? कोई खाली पीली लाइट चलेगी, बारिश आ रही है, बिजली कड़क रही है। वेट, सबसे पहले मैं एक काम करता हूँ, इसे ऑन करके देखता हूँ। अच्छा बस डाउन हुई थी ये, शायद से भी सब ऑन हो चुका है। बाकी यार देखो मैंने इसे कितना मस्त एकदम चमका दिया है। कट the remaining trees. अच्छा अभी मैं इसे और क्लीन कर सकता हूँ। जैसे देखो मैंने 91% डस्ट क्लीन करा है, कहीं ना कहीं थोड़ी बहुत डस्ट रह रही है। ग्रास भी मैंने बहुत ज़्यादा साफ कर दिया है, थोड़ी बहुत और बची है, इसे भी कट कर देता हूँ मैं यहाँ पे।
I'm a lumberjack and I'm okay.
बाकी यहाँ पर बहुत सारा ये ये गंद है, इसको भी यहाँ से हटाते हैं।
I sleep all night and I work all day.
तो बेसिकली अभी ना अपने पास ये सारा का सारा ऑप्शनल वर्क है। अगर मैं इसे करता हूँ तो अपने एयरपोर्ट का प्राइस जो है बढ़ता जाएगा। जैसे कि two lakh ten thousand dollars आया है, हम लोग इसे और बढ़ा सकते हैं। ओ भाई साहब, अभी ना मुझे काम करते करते सुबह होने वाली है। मैंने काफ़ी सारे ट्रीज इधर कट कर दिए हैं, बट ये जो ग्रास है ना इसे यार मैंने ना बस ऐसे ऐसे करके जल्दबाजी में काटा था। मतलब अभी पता है ऐसे अलग अलग जगह पे हल्की फुल्की रह गई है।
और उसे काटने जा रहा हूँ तो बहुत टाइम लग रहा है। एक काम करता हूँ, जहाँ पर ज़्यादा है ना वो एरिया पर क्लीन करते हैं। बाकी सुबह का नज़ारा कितना ज़्यादा बढ़िया लग रहा है ना यार इधर। अभी फटाफट से ना मेरे हिसाब से मुझे चल के उसे यहाँ पर बुला लेना चाहिए और वो आकर इसका रेट बता देगी। वैसे तो टू ट्वेंटी एट डॉलर्स मुझे दिखा रहा है, शायद से अभी ये इतने का ही बिकने वाला है, पर ख़रीदने के लिए वो जो लड़की है जिससे हम बात कर रहे थे वो शायद यहाँ पे आने वाली है। लेट्स गो, ग्रास कटर निकाला। अबे आगे से हट जा, अभी ग्रास की जगह तेरे भी बाल कट जाएंगे। <laughs> भाई कितनी ज़्यादा ग्रास क्लीन करी है मैंने रात भर बैठ के भाई, एक बार पूरा देखो पहले कैसा था और अभी मैंने इस पूरे के पूरे एयरपोर्ट को कैसा कर दिया है। बस यार बहुत है, इसे एक एयरपोर्ट बनाना है, फाइव स्टार होटल नहीं बनाना है। यहाँ पे इतना चलता है, थोड़ी बहुत यहाँ पे जो साइड साइड के है ना ये हटा देते हैं। अभी फटाफट से मैं हैंगर में चलता हूँ, उसको बुलाते हैं ताकि वो यहाँ पर आए और हमें इस काम के पैसे फटाफट से दे। और वेट, जाते जाते एक छोटा सा काम ही रह गया था, ये गंदा लग रहा है, बस इसको हटा देता हूँ। यहाँ पर थोड़ा बहुत सामान है, सारा का सारा फटाफट से तोड़ के मैंने हटा दिया है। नीचे कुछ बॉटल्स पड़ी हैं, बोतल भी इसके अंदर ये एक्स से ही हटती हैं। वाह भाई हर एक चीज़ इसे जाएगी। ठीक है ठीक है ठीक है, बहुत सफाई होगी। अभी फटाफट से हम लोग चलते हैं अंदर। और ओ यार देखो, मैं जितनी बार देख रहा हूँ ना मुझे कुछ ना कुछ सामान दिख ही जा रहा है साफ करने के लिए। ये टेबल था, ये भी हटा दिया है। अभी सब कुछ क्लीन है ना। वैसे सब कुछ ना एटी परसेंट प्लस है, मतलब हमने हद से ज़्यादा सफाई इधर कर दी है। ये भी ऊपर था, ये भी हटा दिया है, सब कुछ हो गया मेरे हिसाब से। अभी मुझे उसे फ़ोन करना चाहिए, इसके थ्रू होगा ना। लेट्स गो, इसे ऑन करते हैं और बात करते हैं।
I know that everyone needs some privacy from time to time, but I must admit I was a bit worried.
yes,
I'm about to land.
क्यों?
See you soon.
Okay okay Okay, तो वो लैंड करने वाली है।
Good job.
मैं देखता हूँ उसका प्लेन कहाँ पर है।
Okay, I'm done here. It's money counting time.
बा- <laughs> हाँ ये भी है, टू थर्टी वन डॉलर्स। देखते हैं हमें इस काम के कितने पैसे मिलते हैं। वॉशिंग प्रोग्रेस के हमें मिले हैं सेवेंटी वन, मतलब हमने वॉशिंग बहुत अच्छे से करी है। ओके, नाइन्टी नाइन परसेंट क्लीन करा है। मॉइंग प्रोग्रेस के घास काटने के हमें सिर्फ और सिर्फ एटी सिक्सटी थाउजेंड डॉलर्स मिले, यानी एटी फाइव परसेंट हमने ग्रास कट करी है। बाकी अगर देखा जाए ब्लोइंग प्रोग्रेस, मिट्टी हटाने के नाइन्टी वन परसेंट हमने क्लीन करा है और सिक्सटी फाइव थाउजेंड डॉलर्स मिले हैं। और पेड़ भाई मैंने सारे काट, नहीं पीछे दो रह गए। रिमूविंग प्रोग्रेस नाइन्टी नाइन परसेंट clear करा है मैंने। यार मैंने एक गलती कर दी, मुझे कुछ डेकोरेशन आइटम मिले थे वो मैंने लगाए नहीं यार। वो जो फ्लावर्स हम इकट्ठे कर रहे थे ना वो कहीं ना कहीं लगा देने चाहिए थे। फिलहाल अभी उस लड़की का जो प्लेन है वो यहाँ आ चुका है और काफ़ी ज़्यादा बढ़िया तरीके से लैंड कर गया है। टोटल two seventy seven thousand dollars हमने यहाँ से अर्न कर लिए हैं। लेट्स गो। तो चलो गाइस, आज के इस वाली वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी हो तो फटाफट से इस वीडियो को जाके लाइक कर देना। चैनल भी नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। नीचे मुझे कमेंट में जाके जरूर बताना कि क्या हमें इसके बाद एक बड़ा एयरपोर्ट खरीद के उसे रेनोवेट करना चाहिए या फिर नहीं। बाकी आज के इस वाली वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।